जय भोले की हर हर महादेव, बम बम भोले। आज मैं आपको सुख सागर ग्यारहवें स्कंद का चौबीसवां अध्याय सुना रही हूँ। सांख्य योग उपदेश जो मन ब्रह्म हर सुख खान, उद्धव सो अनुराग युत कहे सत्य भगवान। सुनिए, श्री भगवान बोले, हे उद्धव, अब मैं तुमसे कपिल देव और महर्षि द्वारा पहले निश्चय किए हुए सांख्य योग का वर्णन करता हूँ, जिसको कि जानकर मनुष्य का भेदभाव से उत्पन्न हुआ सुख दुख आदि सब भ्रम दूर हो जाता है। पहले प्रलय के समय तथा सतयुग में जब कि सभी लोग विवेकी तथा चतुर थे, उस समय भेदभाव के न होने के कारण संपूर्ण अर्थ ज्ञान तथा दृष्टा ये सब ब्रह्म में ही लीन थे। उसके अनंतर मन और वाणी के अगोचर यानी परे एक मात्र सत्य रूप ब्रह्म माया और प्रकाश के रूप से दो प्रकार का हो गया। उनमें से एक वृत्ति है जो उभय आत्मा है, दूसरा पुरुष है, वह चेतन ज्ञान है। इसके बाद प्रकृति से तीन गुण उत्पन्न हुए। उन तीन गुणों से क्रिया शक्ति युक्त ज्ञान शक्ति उत्पन्न हुई। इसके निवृत्त होने पर उससे तीन प्रकार का तामस, राजस और सात्विक अहंकार उत्पन्न हुआ। यह अहंकार ही मोह को उत्पन्न करता है। तामस अहंकार से पंच महाभूत उत्पन्न हुए, राजस अहंकार से इंद्रियां उत्पन्न हुई, सात्विक अहंकार से पंच कर्मेंद्रिया और ज्ञानेन्द्रिया और मन। इन ग्यारह इंद्रियों के अधिष्ठा ग्यारह देवता प्रकट हुए। इसके बाद इन सब भावों में मुझमें प्रेरणा पाकर एक जगह मिलाकर कार्य और कारण में समर्थ होते हुए मेरे उत्तम स्थान ब्रह्मांड को उत्पन्न किया। फिर उस जल पर स्थित अंड में मेरे प्रवेश करते ही उनमें से मेरी नाभि से एक कमल उत्पन्न हुआ। उस कमल में से ब्रह्मा जी उत्पन्न हुए। पुनः ब्रह्मा जी ने रजोगुण युक्त होकर मेरे अनुग्रह से लोकपालों के सहित भू, भुव, सुह इन लोकों को रचा। उन तीन लोकों में से स्वर्गलोक देवताओं के निवास करने का स्थान है। भूलोक भूतों का निवास स्थान है। भुव लोक भूतों का निवास स्थान है। भूलोक मनुष्य का निवास स्थान है। सिद्धों के रहने के स्थान महरलोक आदि हैं। भूमि से नीचे के अतल आदि लोक दैत्य नाग आदि के निवास स्थान है। यह सब ब्रह्मा जी के ही रचे हुए हैं। इस प्रकार निर्गुणात्मक कर्म करने वालों की गति त्रिलोकी में ही है। योग तथा तपस्या और संन्यास के आचरण करने वालों की महलोक में गति होती है। ये लोग अंत में मरकर महलोक में जाते हैं। भक्ति योग करने वाले मेरे परम धाम वैकुंठ को प्राप्त होते हैं। वैकुंठ को छोड़कर और सब गति लोक अस्थिर हैं। काल स्वरूप मुझसे ही यह संसार पैदा होता है और मुझमें ही समा जाता है। जो जो भाव प्रकृति और पुरुष से युक्त हैं, जिनके जो आदि में और अंत में है, वही मध्य में है। इसीलिए वही सत्य पदार्थ हैं और सब तो विकार हैं और व्यवहार के लिए ही है। जिस तरह सोने के कड़ुला और कंडल तथा मट्टी के घड़ा और सकोरा आदि कारण स्वरूप महत्व आदि भाव जिसका आश्रय करके अपने से दूसरे अहंकार आदि कार्यों को रचते हैं, उन कार्य और कारणों के आदि और अंत में जो बचता है बस उसी को श्रुतियां सत्य कहती हैं। प्रकृति उसका उपादान कारण है, आधार उसका पुरुष है, गुणों के शोभ से अभिव्यक्त करने वाला काल है। यह तीनों ब्रह्म स्वरूप मैं ही हूँ। यह महान सर्ग जब तक परमेश्वर के ईशन में है तब तक पिता पुत्र के रूप में नित्य विद्यमान रहता है। मुझ काल स्वरूप से व्याप्त ब्रह्मांड सब विश्व का प्रलय समान है। शरीर अंत में लोप हो जाता है, अन्न अंकुर में, अंकुर भूमि में, भूमि गंध में लीन हो जाती है, गंध जल में, जल अपने गुण रस में, रस ज्योति में, ज्योति रूप में, रूप वायु अपने गुण स्पर्श में, स्पर्श आकाश में, आकाश शब्द में तथा इंद्रियां अपने प्रकाश देवताओं में, देवता और मन सात्विक अहंकार में, तीनों प्रकार का अहंकार महत्व में, महत्व अपने कारण गुणों में, गुण प्रकृति में, प्रकृति काल में समा जाती है। काल माया प्रवर्तक महापुरुष में, महापुरुष मुझे आत्मा में, आत्मा तो आत्मा में ही स्थिर होता हुआ उसी में लीन हो जाता है। इस प्रकार विचार करते हुए पुरुष के मन में वैकल्पिक ब्रह्म कैसा हो सकते हैं? और यदि उत्पन्न भी हो तो वह हृदय में ठहर कैसे सकता है? जिस तरह आकाश में सूर्य के उदय होने पर अंधकार ठहर ही कहाँ सकता है। हे उद्धव, मैंने तुम्हें प्रतिलोम और अनुलोम से मनुष्य के संशय को दूर कर देने वाला यह आख्य योग का क्रम बता दिया है। बोलिए कृष्ण भगवान की जय। ओम नमः भगवते वासुदेवाय। चौबीसवा अध्याय समाप्तम। जय भोले की पच्चीसवा अध्याय यह आप दूसरी वीडियो में सुने। जय भोले की हर हर महादेव बम बम भोले।